नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सचिन और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल वायरल टॉप में। दोस्तों मेरे पास काफ़ी दिनों से बहुत से दोस्तों के कमेंट आ रहे थे कि सर जो पासिंग मार्क्स है कितने टेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास में, क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पे बीस नंबर प्रोजेक्ट के भी मिलने हैं, आपका जो पेपर है सौ नंबर का आना है और जो साइंस का पेपर है आपका अस्सी नंबर का आना है। इसलिए दोस्तों बहुत से दोस्तों को कन्फ्यूजन था कि पासिंग मार्क्स कितने हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको पूरा डिटेल में बता देता हूँ कि आपका टेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास में कितने नंबर आपको लाना पड़ेगा पास होने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपने 2020 में जो आपके एग्जाम होने हैं उसमें जो आपके एग्जाम का जो ब्लूप्रिंट है वो आपने देख लिया होगा। अगर दोस्तों अभी तक आपने नहीं देखा है तो उसकी लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। टेंथ और ट्वेल्थ दोनों ही क्लास का ब्लूप्रिंट है सभी सब्जेक्ट का कि जो आपका पेपर है कितने कितने नंबर का यहाँ पे आना है। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करते हैं टेंथ क्लास की। हम लोग बात कर रहे हैं दोस्तों सबसे पहले रेगुलर स्टूडेंट की। तो जो टेंथ क्लास के आपके सभी पेपर सौ नंबर के होंगे, सिर्फ आपका साइंस यानी कि विज्ञान का पेपर अस्सी नंबर का होगा। तो दोस्तों जो भी आपके पेपर सौ नंबर के होने साइंस को छोड़ के, उसमें जो आपके पासिंग मार्क्स रहेंगे थर्टी थ्री यानी कि तैंतीस नंबर आपको लाना पड़ेगा पास होने के लिए। और क्योंकि आपका दोस्तों साइंस का पेपर अस्सी नंबर का होगा, अस्सी नंबर का इसलिए हो रहा है दोस्तों क्योंकि इसमें आपके पंद्रह नंबर प्रोजेक्ट के हैं, साथ में पाँच नंबर कॉपी के हैं, इसलिए आपका अस्सी नंबर का पेपर हो रहा है। तो अस्सी में से दोस्तों आपको सत्ताईस नंबर लाना पड़ेगा पास होने के लिए। अब दोस्तों आप कहेंगे कि सर बीस नंबर प्रोजेक्ट तो सभी सब्जेक्ट में है, तो हाँ दोस्तों बीस नंबर का जो प्रोजेक्ट है आपका सभी सब्जेक्ट में है, लेकिन दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले भी कई वीडियो में बताया कि जो आपका पेपर रहेगा वो तो सौ नंबर का ही रहेगा, लेकिन जब आपका रिजल्ट बनेगा तो जो सौ नंबर का पेपर है उसको अस्सी प्रतिशत में कन्वर्ट कर दिया जाएगा और उसके बाद आपके बीस नंबर प्रोजेक्ट के मिलेंगे। इसके ऊपर दोस्तों मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है डिटेल में, तो उसकी जो लिंक है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, साथ में जो कमेंट बॉक्स होता है वहाँ पे भी उसकी लिंक पेस्ट कर दूंगा, तो वहाँ आप देख लीजिएगा दोस्तों कि किस तरीके से यहाँ पर नंबर यहाँ पे कन्वर्ट कर दिए जाएंगे। साथ में दोस्तों BEST OF FIVE की भी ऊपर एक पूरा डिटेल वीडियो बना के रखा हुआ है मैंने, उसकी भी लिंक मैं आपको वीडियो को जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है और कमेंट बॉक्स है वहाँ पे आपको दे दूंगा। हालांकि दोस्तों जो दोनों वीडियो है लास्ट ईयर का है, लेकिन वही चीज़ वही सिस्टम अभी भी फॉलो किया जा रहा है, तो आप उसको देख लीजिएगा। अब दोस्तों बात करते हैं प्राइवेट स्टूडेंट्स की। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि प्राइवेट स्टूडेंट्स को किसी प्रकार का यहाँ पे प्रोजेक्ट नहीं बनाना है, आपके पेपर सौ नंबर के ही होंगे और जब आपका रिजल्ट बनेगा तो भी वो सौ नंबर के ही रहेंगे, लेकिन रेगुलर में आपके जो सौ नंबर का पेपर है उसको अस्सी प्रतिशत में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों जो रेगुलर स्टूडेंट है टेंथ क्लास के, आपको तैंतीस नंबर लाना ही पड़ेगा। आपके जो प्रोजेक्ट के मार्क्स हैं वो अलग से जुड़ेंगे, ठीक है, वो इसमें ऐड नहीं होंगे, वो आपके अलग से जुड़ेंगे अस्सी परसेंट कन्वर्ट होने के बाद। टेंथ क्लास का दोस्तों पूरा क्लियर हो गया, आपका सौ में से आपको तैंतीस नंबर लाना पड़ेगा, लेकिन साइंस का जो कि आपका पेपर अस्सी नंबर का है तो आपको पासिंग के लिए सत्ताईस नंबर लाना पड़ेगा। दोस्तों हम लोग बात करते हैं ट्वेल्थ क्लास की। तो आप सभी को पता है जो आपका ट्वेल्थ क्लास का जो पेपर है सभी सब विषय के पेपर आपके सौ नंबर के होंगे, लेकिन जिन सब्जेक्ट में आपका प्रैक्टिकल है वो आपका सत्तर नंबर का होगा। जैसे हम लोग बात करते हैं फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, बायोलॉजी हो गया, इनके जो पेपर है दोस्तों आपके सत्तर नंबर के होंगे। हालांकि पहले पिछहत्तर नंबर के हुआ करते थे, लेकिन इस समय सत्तर नंबर के होने और आपके तीस नंबर यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट के दिए जाएंगे।
प्रोजेक्ट सॉरी प्रैक्टिकल के यहाँ पे आपको दिए जाएंगे। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि सत्तर नंबर में पासिंग जो मार्क्स होते हैं आपके तेईस होते हैं। तो आपके जिस भी विषय में प्रैक्टिकल का एग्जाम होना है वो आपका पेपर सत्तर नंबर का होगा, तो उसमें दोस्तों आपको तेईस नंबर लाना पड़ेगा पास होने के लिए। और जो बाकी विषय के जो पेपर हैं दोस्तों आपके सभी पेपर आपके सौ नंबर के होने हैं। तो सौ नंबर में आप सभी को पता है कि आपको तैंतीस नंबर लाना पड़ता है पास होने के लिए। लेकिन दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं ट्वेल्थ क्लास जो कि कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, आप सभी ने अपने स्कूल में प्रोजेक्ट की फाइलें बनाई होंगी। तो दोस्तों आपको बीस नंबर यहाँ पे प्रोजेक्ट के मिलने हैं, लेकिन जो आपका पेपर होगा वो सौ नंबर का ही होगा, उसमें आपको तैंतीस नंबर लाना पड़ेगा पास होने के लिए। फिर दोस्तों उसको अस्सी परसेंट में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद आपके बीस में से जितने भी आपको नंबर मिल जाते हैं प्रोजेक्ट के, मान लीजिए सत्रह अठारह उन्नीस, या आपका स्कूल अच्छा है तो आपको बीस ही नंबर दे देता है, तो वो आपके जुड़ जाएंगे। तो इस तरीके से दोस्तों ट्वेल्थ क्लास के जो पेपर है आपके सौ नंबर का जो पेपर है उसमें आपको तैंतीस नंबर लाना पड़ेगा पास होने के लिए। और जिस विषय में आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम है उसमें दोस्तों आपको सत्तर में से तेईस नंबर लाना पड़ेगा पास होने के लिए। अगर हम लोग बात करते हैं प्राइवेट स्टूडेंट, तो दोस्तों प्राइवेट स्टूडेंट्स का भी सेम चीज़ है। और आपके जो प्रैक्टिकल होते हैं वो आपको पता है जो आपका एग्ज़ाम सेंटर है दोस्तों वहीं पे होगा, आपको इसकी जानकारी आपके एग्ज़ाम सेंटर से मिल जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपके सभी डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको किसी प्रकार को कोई डाउट है तो दोस्तों वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। दोस्तों मैं BEST OF FIVE और जो बीस नंबर प्रोजेक्ट की जो पूरी डिटेल वीडियो उसके लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, साथ में जो कमेंट बॉक्स है वहाँ पर भी डाल दूंगा, तो आप उसको अच्छे से देख लीजिएगा। मैंने उसको पूरा डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि आपके किस तरह से यहाँ पे मार्क्स जुड़ने वाले हैं। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो और इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि एमपी बोर्ड से जुड़ी सभी अपडेट आपको मिलते रहे। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, thank you so much.